हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel up to date पर। तो दोस्तों SSB कांस्टेबल का फॉर्म काफ़ी टाइम हो गया इसको निकले हुए और 20 दिसंबर दो हज़ार बीस इसकी लास्ट डेट थी जो कि निकल चुकी है, लेकिन इसका फॉर्म एक्सटेंड हो चुका है और इसकी लास्ट डेट अब 27 दिसंबर दो हज़ार बीस हो चुकी है। तो यदि आपने अभी तक इसका फॉर्म नहीं भरा है तो आप जल्द से जल्द इसके फॉर्म को भर दीजिए। मैं आपको इसके बारे में सारी जानकारी दूंगा, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आप इसके बारे में जो भी क्राइटेरिया है वो सब समझ सकें और इसका फॉर्म आप भर सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो मैंने इसलिए बनाई है ताकि आपने यदि अभी तक इसका फॉर्म नहीं भरा है तो आप जल्द से जल्द इस फॉर्म को भर दीजिए, क्योंकि इसकी डेट एक्सटेंड हो चुकी है और 20 दिसंबर दो हज़ार बीस से लेकर अब 27 दिसंबर दो हज़ार बीस इसकी लास्ट डेट हो चुकी है। तो आपके लिए मौका आ चुका है, यदि आपने फॉर्म अभी तक नहीं भरा है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। टेंथ क्लास यहाँ पर योग्यता मांगी गई है, कोई फ़ीस यहाँ पर नहीं लगेगी। इस वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको इसके बारे में जानकारी मिल सके। भारत के किसी भी राज्य में आप रहते हो आप इसके लिए आवेदन फॉर्म भर सकते हैं। महिला और पुरुष दोनों के लिए ये वैकेंसी है दोस्तों, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए। चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे कि लास्ट डेट की अगर बात करें तो लास्ट डेट यहाँ पर 27 दिसंबर 2020 हो चुकी है। सैलरी की अगर बात करें तो इसकी सैलरी इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार एक सौ रुपये प्रति माह आपकी यहाँ पर सैलरी रहेगी। तो सैलरी काफ़ी अच्छी है दोस्तों। चलिए आगे की डिटेल्स देख लेते हैं। मिनिमम क्वालिफिकेशन की अगर बात करें तो यहाँ पर आपके मिनिमम क्वालिफिकेशन टेंथ क्लास मांगी गई है, टेंथ पास आपका होना अनिवार्य है। और क्वालिफिकेशन के बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे आगे जाके हम नोटिफिकेशन पे, तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको इसके बारे में पूरी जानकारी मिल सके। तो चलिए एप्लीकेशन फॉर्म फ़ीस की बात कर लेते हैं। तो S C, S T and ex man के लिए फॉर्म बिल्कुल फ्री है, साथ ही साथ सभी फीमेल्स के लिए भी ये फॉर्म बिल्कुल फ्री है। लेकिन यहाँ पर जनरल और ओबीसी वालों के लिए सौ रुपये की फॉर्म फ़ीस रखी गई है और ये नॉन रिफंडेबल रहेगी, आप इसको रिफ़ंड नहीं करवा सकते, तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। तो चलिए आगे की डिटेल्स देखते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस की अगर बात करें तो यहाँ पर आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा जो कि पीईटी है, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा जो कि पीएसटी है, कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होगा जो कि रिटन एग्जामिनेशन में करवाया जाएगा, डॉक्यूमेंटेशन यहाँ पर होगा और साथ ही साथ स्किल टेस्ट भी होगा और साथ ही साथ आपका मेडिकल एग्जामिनेशन भी करवाया जाएगा। तो सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में मैं आपको पूरी डिटेल्स दूंगा, आगे हम नोटिफिकेशन पे अब चलते हैं और डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं, तो वीडियो में बने रहिएगा। नोटिफिकेशन का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहाँ से जाके आप चेकआउट कर सकते हैं और वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। अप्लाई लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहीं से आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए नोटिफिकेशन की तरफ चलते हैं। तो दोस्तों ये हम नोटिफिकेशन पे आ चुके हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं SSB कांस्टेबल और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से भर्ती निकाली गई है। तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारी डिटेल्स दे रखी है, जो भी वैकेंसीज़ हैं ये सारी आपको यहाँ पर वैकेंसीज़ के नाम दे रखे हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। ड्राइवर की पोस्ट यहाँ पर आपको दी हुई है, लेबोरेटरी असिस्टेंट की पोस्ट आपको दी हुई है, कारपेंटर की पोस्ट है, प्लम्बर की पोस्ट है, painter, tailor, cobbler, gardener, cook, जो कि मेल और फीमेल दोनों के लिए है, वॉशरमैन मेल और फीमेल दोनों के लिए, बार्बर और सफाई वाला, वाटर कैरियर मेल और फीमेल दोनों के लिए, वेटर, ये सब यहाँ पर आपको पोस्ट के बारे में जानकारी दी हुई है। कैटेगरी वाइज यहाँ पर आपको सीटों के बारे में बता रखा है, जैसे कि जनरल वालों के लिए एक सौ अड़तालीस यहाँ पर सीटें हैं ड्राइवर के लिए, जो कि सिर्फ मेल के लिए रहेगी। और ई डब्ल्यू एस वालों के लिए छत्तीस है, ओ बी सी वालों के लिए एक सौ चौदह है, एस सी वालों के लिए दो सौ पैंतालीस है और एस टी वालों के लिए इकतीस है। टोटल वैकेंसी यहाँ पर पाँच सौ चौहत्तर रहेगी ड्राइवर वालों के लिए। ये आपको यहाँ और यहाँ पर सारी वैकेंसीज़ के बारे में आपको कैटेगरी वाइज पोस्ट के बारे में बता रखा है, तो यहाँ से आप इनके बारे में डिटेल ले सकते हैं नोटिफिकेशन डाउनलोड करके। तो नीचे की तरफ जाएंगे तो यहाँ पर आपको पोस्ट के बारे में ये सभी पोस्टों के यहाँ पर सैलरी आपको दे दे रखी है, जैसा कि आप देख सकते हैं इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार एक सौ रुपये आपकी प्रति माह सैलरी रहेगी। तो यहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। ऑनलाइन मोड रहेगा एप्लीकेशन फॉर्म फीस का, तो ये बात आप ध्यान रखें। तो यहाँ पर आपको एलिजिबिलिटी के बारे में जानकारी दी हुई है, अलग-अलग पोस्ट के हिसाब से यहाँ पर एज लिमिट बता रखी है और साथ ही साथ यहाँ पर आपके क्वालिफिकेशन भी लिख रखी है। तो यहाँ से आप सभी पोस्टों के बारे में एलिजिबिलिटी चेकआउट कर सकते हैं। जैसा कि ड्राइवर की अगर बात करें तो इक्कीस से लेकर सत्ताईस वर्ष की यहाँ पर आयु सीमा रखी गई है। टेंथ पास आपके यहाँ पर क्वालिफिकेशन मांगी गई है, सा, साथ ही साथ आपका ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, जो कि हैवी व्हीकल ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। तो बस ये आपकी यहाँ पर टेंथ क्लास और ड्राइविंग लाइसेंस होना आपका यहाँ पर अनिवार्य है ड्राइवर के लिए। कांस्टेबल लेबोरेटरी असिस्टेंट की बात करें तो अट्ठारह से लेकर पच्चीस वर्ष की यहाँ पर आयु सीमा रखी गई है। मैट्रिकुलेशन जो कि आपके वही टेंथ की मार्कशीट और साथ, साथ ही साथ साइंस से वो होना अनिवार्य है। और यहाँ पर आपको सर्टिफिकेट भी होना चाहिए जो कि लेबोरेटरी असिस्टेंट कोर्स का रहेगा, तो ये बात आप ध्यान रखें। तो वैसे ही आपको आपको बाकी पोस्टों के बारे में भी जानकारी दी हुई है, यहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। नीचे की तरफ जाएंगे तो यहाँ पर आपको एज रिलैक्सेशन भी दिया हुआ है, जैसा कि आप देख सकते हैं एस सी एस टी वालों को पाँच वर्ष की छूट है, ओ बी सी वालों को तीन वर्ष की, एक्स मैन वालों को तीन वर्ष की। तो ये सारी यहाँ पर आपको जानकारी दी हुई है, यहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। नीचे की तरफ जाएंगे तो यहाँ पर आपको कुछ बेसिक जानकारी दी हुई है जिनको आप पढ़ सकते हैं। मैं इन सबको नहीं पढ़ सकता क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, इस वजह से आप मैं जो जो मेन बातें हैं वो आपको मैं वीडियो के माध्यम से बता रहा हूँ। और साथ ही साथ आपको ये बात ध्यान रखनी कि यदि आप शादीशुदा हैं, मैरिड हैं, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते, आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं आपकी आ, आप कोई वाइफ या हस्बैंड किसी के नहीं होने चाहिए, तो ये बात आप ध्यान रखें। एप्लीकेशन मोड यहाँ पर ऑनलाइन रहेगा, सौ रुपये की फ़ीस रहेगी ई डब्ल्यू एस जनरल वालों के लिए और ओ बी सी वालों के लिए सौ रुपये की फ़ीस है। बाकी साथ S C S T ex ex serviceman and सभी फीमेल्स के लिए फॉर्म बिल्कुल फ्री है, तो ये बात भी आप ध्यान रखें। और यहाँ पर आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको एप्लीकेशन फॉर्म कैसे भरना है तो ये सारी जानकारी यहाँ पर आपको दी हुई है। ईमेल आईडी और पासवर्ड जो भी अपलोड फ़ोटो और सिग्नेचर, यहाँ पर आपको जो फ़ोटो अपलोड करना है वो पासपोर्ट साइज रहेगा, जे जे पी जी फॉर्मेट में रहेगा, बारह के बी और से ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए फ़ोटो। तो ये बात यहाँ पर आपको दी हुई है, तो ये साथ सारी यहाँ से आप जानकारी ले सकते हैं।
तो ये रही कुछ बेसिक जानकारी। और नीचे की तरफ जाएंगे तो यहाँ पर आपको फिजिकल स्टैंडर्ड के बारे में पूरी जानकारी दी हुई है, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट की अगर बात करें तो ये सारी पोस्ट यहाँ पर आपको लिखी रखी है। और मेल के लिए तो यहाँ पर फोर पॉइंट एट किलोमीटर रेस रहेगी चौबीस मिनट की, तो ये बात आप ध्यान रखें, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। फीमेल की बात करें तो टू पॉइंट फोर किलोमीटर की रेस रहेगी एटीन मिनट्स की, तो ये फीमेल्स के लिए रहेगी। फिजिकल स्टैंडर्ड की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको ड्राइवर की पोस्ट के लिए जैसा कि आप देख सकते हैं फॉर कांस्टेबल ड्राइवर, तो यहाँ पर आपको सभी राज्य दिए हुए हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं जम्मू कश्मीर और ये सब, तो इनके मेल के लिए यहाँ पर हाइट यहाँ पर आपकी जानकारी दी हुई है, जैसा कि आप देख सकते हैं। जैसे कि हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए यहाँ पर वन सिक्सटी फाइव हाइट होनी चाहिए, जो कि सिर्फ मेल के लिए यहाँ पर दी हुई है, फीमेल के लिए यहाँ पर नीचे दी हुई है। और साथ ही साथ यहाँ पर आपका चेस्ट की भी बात करें तो सेवेंटी एट यहाँ पर सेंटीमीटर रखी गई है चेस्ट के लिए। मिनिमम एक्सपेंशन फाइव सेंटीमीटर का रखा गया है। वैसे ही आपको ये यहाँ पर पूरी जानकारी दी हुई है स्टैंडर्ड की, तो यहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। नीचे की तरफ जाएंगे तो आपको रिटन एग्जाम एग्जामिनेशन के बारे में जानकारी दी हुई है, जैसे कि कॉमन एंट्रेंस टेस्ट ये रहेगा। मैक्सिमम यहाँ पर सौ नंबर का पेपर रहेगा, जिसके अंदर general knowledge, maths, reasoning, general English और जनरल हिंदी रहेगी। मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स की अगर बात करें तो मिनिमम फिफ्टी परसेंट नंबर आपको इस एग्जाम में लाने हैं जनरल, ई डब्ल्यू एस, O B C और एक्समैन के लिए, और मिनिमम पैंतालीस परसेंट नंबर यहाँ पर एस सी और एस टी वालों के लिए रखे गए हैं। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। और यहाँ पर आपका डॉक्यूमेंट और स्किल टेस्ट करवाया जाएगा, साथ ही साथ मेडिकल एग्जामिनेशन भी यहाँ पर करवाया जाएगा। तो ये सारी बातें आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। और नीचे की तरफ जाएंगे तो यहाँ पर आपको यहाँ पर आपको फॉर्म दिए हुए हैं, इनका आप इनका आप प्रिंट आउट निकलवा के इनको भर सकते हैं। तो यहाँ से आप इन फॉर्म को निकाल सकते हैं। और ये मैंने आपको पूरी जानकारी बता दी है इस वैकेंसी के बारे में। तो यदि आपको वीडियो काम के लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जैसे ही कोई नई गवर्नमेंट जॉब आएगी तुरंत वीडियो के माध्यम से आपको उसके बारे में जानकारी दे दी जाएगी।